सामने सेरी से होते वे ताई निचा आ रही थी ताई दादी और जिसु के सामने खरी हो जाती है दादी के तो ताई से नजर ही नहीं अट रही थी और आयू उन्हें देखकर एक जोर से सीटी बजा देती है दादी आगे आकर और अपने हाथों से उनकी बलाई लेते हैं आप बहुत खुबसूरत लग रहे हैं ताई आपको किसी की नज़ा ना लगे दादी मुस्कुराते वे कहते हैं हादी दी आज बहुत खुबसूरत लग रहे हैं आप आयू हसते वे बोलती है ताई स्माल करते हैं लेकिन दादी आपने मेरे लिए ऐसे हाथ क्यों नहीं किये आप मुझसे प्याह नहीं करते हैं आयू अपने गुवारे जिसे मुफलाते हैं और उनकी बात सुनकर ताई और दादी की हसे छूट जाते हैं फिर दादी आयू के पास आकर अपने हाथों से बलाई लेते हैं जिससे आयू खुश हो जाती है चलो किस बात पर एक सेलफी तो बनती है आयू बोलती है और अपने फोन से तीनों की एक सेलफी लेती है उनके बाद वो ताई की अकेली की कुछ पीच्चल लेते हैं और अपने तो भर भर के पिच्चल लेती है उनमें से ताई की एक फोटो जंकुक को सेन कर देते हैं और उस पर एक मेसेज भी कर देते हैं बहुत खुबसूरत लग रही है ना मेरी भावी तब दादी की नजर ताई के हाथों पे पहने वे रिंग पर जाते हैं ये वही रिंग थी जो जंकुक ने उसे पहनाया था वो इस बारे में ताई से पुछने ही वाला होता है कि तब ही उनके फोन में रिंग करने लगते हैं वो कौन उठाती है और कुछ बाते करके फोन रख देती है वो रिंग के बारे में बुली ही जाती है और आयू को देखती है जो अपने मुवाइल में भीजी थी आप चले दादी बोलती है हाँ बिल्कुल मैं तो कब से कही रही हूँ आप ही दोनों तियार होने में टाइम लगा दिये हैं आयू अपने मुवाइल को बन करते हुए कहते हैं और दाद दिखा देती है सैतान दादी या बोलती हुए घर से बाहा निकल जाती है उनके पीछे ताई और आयू भी घर से बाहा निकल जाती है घर से बाहार आकर वो कार में बैट जाती है और ड्राइवर कार स्टार्ट करके चंकुक के मेशन से बाहा निकल जाते हैं इधर चंकुक अपने कार में बैठा हुआ था तब उनके मुवाइल पर आयू का मेसेज आते हैं चंकुक उसे उपन करते हैं तो ताई की आज वाले फोटो थी ताई की फोटो देखकर चंको कपना पढ़के जखकाना ही भूल जाते हैं मिसिस ताई तुम तो दिन पर दिन मुझे दुनिया से निकाने के काम कर रही हो अब इतनी खुबसुरत लगोगी तो बेचारा मेरे दिल धरकना ही बन कर देंगे अपने इस नंगेतर पर कुटो रहम खाओ चंको कोटो दिखते हुए मन में कहते हैं तब ही उनकी नजर आयो की सेंट किये गए मेसेज पर जाते हैं और उसे परकर चंको की होटो पर मुसकान तेड़ जाते हैं चंको को मेसेज लिखकर आयो को सेंट कर देते हैं इधार आयू के मुवाइल पर जैसे ही जंगुक का मेसेज आते हैं आयू दुरन्ट ओपन करके उसे देखते हैं तो मेसेज परकर उसको भी हसी आ जाते हैं पास बैठे टायू उसे हसते हैं तो उसे सारा से पुछते हैं क्या हुआँू? क्यों हस रही हो आयू ने नामे सीर हिला कर एक दन सान से बैठ चाती है सर दादी ताई आयू घर से निकल चुके हैं और बोरी गार्ड भी उनके साथ है कार में ड्राइवर के पास सीट पर बैठ कर जिहोग कहते हैं हाँ जंकुक बस इतने ही कहते हैं और वापस ताई की फोटो ने आने लगते हैं कुछ देर के बाद एक बहुत बड़ा होटल के सामने काले रग के तीन चार गारी आकर रुखते हैं उनमें से दादी आयू ताई बहां निकलते हैं आयू और ताई चाकर दादी के सामने खरे हो जाते हैं और वोट सभी होटल के अंदर चले जाते हैं अंदर से बहुत सुन्दर सजावट किया गया था जिससे साब पता चल रहा था यहां किसी बहुत बरे आदमी घर वाले का साधी था अंदर आते ही दादी अपने जाने वाले से बात करने लगती है और अपने साथ घरे आयू और ताई से सभी से मिलवाते हैं ताई और आयू की बहुत तारिफ करते हैं खास तोर पर ताई की क्योंगी लग ही रही ती इतनी खुबसूरत कुछ तेरबाद होटल के सामने एक सफेद रंग की कार आकर रुखते हैं और उसमें से यूंजुन बहार आते हैं उनके पीछे आकर पीम हितासा भी कार से बहार आते हैं यूंजुन होटल के अंदर चले जाते हैं दादी ताई आयू आपस में बात कर रहें थे यूंजुन जैसे ही ओटल के अंदर आते हैं तब ही उनकी नजर सामने उन तीनों पे जाते हैं लेकिन जैसे ही उनकी नजर ताई पे जाते हैं तो एक पल के लिए वो अपने पल के जबकाना भूल जाते हैं ओ मिसिस ताई जब भी तुम्हें देखती हूँ न तुम्हें पानी के लिए और ख्वाइस पर जाते हैं अब उपर वाले ने तुम्हें इतना खुबसूरत जो बनाया है तो इससे पहले हक तो युनजुन का बनता है न युनजुन अपने मन में ताई को अपने हवस भरे नजरों से देखते हैं तुम यही रहो और जो बूला है वो हो जाना चाहिए मैं जा रही हूँ नानी से मिनने के लिए युनजुन ये बोलकर एक डेबिल इसमाल देते हैं और उन तीनों के पास चले जाते हैं नानी सा आप यहां अचानक युनजुन को वहां देखकर दादी चोग जाते हैं आयु और ताई उसे देखकर हिरान हो जाते हैं अगले ही पल दादी देखते हैं कि युनजुन किस तरह से ताई को देख रहा है तो उन्हें बहुत गुश्या आ जाते हैं आयू ताई आप दोनों वहां जाके बैठिये हम अभी आते हैं दादी उन दोनों को आवा देते वे कहते हैं तो वो दोनों वहां चले जाते हैं क्या नानिसा हमें भी किसी से मिला जीजा कीजिए यूंजुन सेतानी हस्तवे कहते हैं आप यहां क्या कर रहे हैं इंजुन दादी गुस्सा से उसे कहते हैं दादी के बाद सुनते हैं यूंजुन एक सातिर मुस्कान अपने होटों पे ले आते हैं जिससे दादी देखकर डर जाते हैं उन्हें युन जुन को यहां आना कुछ गलत होने का आदिस दे रहा था